So hello and welcome friends, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में। मैं Abhishek Jain स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, RBSE यानी कि राजस्थान बोर्ड की जितने भी एग्जाम है, टेंथ ट्वेल्थ का रिजल्ट आ चुका है। तो अब आप ये जान सकते हैं कि किस प्रकार आप अपनी कॉपियाँ चेक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपनी कॉपियाँ देखना चाहते हैं, आपकी आंसर शीट देखना चाहते हैं, तो आप घर बैठे घर बैठे जी हाँ, आप घर बैठे आपके फ़ोन से ही अपनी आंसर शीट और अपनी कॉपियाँ जो भी आपने उत्तर पुस्तिका लिखा था वो आप मंगवा सकते हैं। अब ये आपको किस प्रकार मंगवानी है, कैसे पूरी प्रोसेस है, वो सब कुछ मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं चाहूँगा जितने भी दोस्त चैनल पर नए हैं या फिर पहली बार विजिट कर रहे हैं, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि जितने भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन के अपडेट हो आप लोगों को मिलते रहें। चलिए दोस्तों, अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार आप घर पर बैठे बैठे ही अपनी कॉपियाँ घर पर मंगवा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार आप राजस्थान बोर्ड की उत्तर पुस्तिकाओं की कॉपी ऑनलाइन मंगा सकते हैं। इसके लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा रा, Rajasthan dot government dot in के ऊपर। चलिए देखते हैं। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने आदेश जारी किया है, जो छात्र छात्राएं अपनी कॉपी देखना चाहते हैं वो ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। आपको ऑनलाइन कहाँ अप्लाई करना है, देखिए Raj R A J E D U B O A R D board dot Rajasthan dot government dot in पर आप जाके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, आप जाएंगे माई थ्योरी कॉपी मार्क्स पे, वहाँ जाके आपको मिल जाएगा। इसके अलावा मैं बताऊँ आपको, आ, आ, ये मैं आपके लिए खोज के लिए गया हूँ। देखिए, बोर्ड द्वारा बारहवीं विज्ञान संकाय का रिजल्ट आठ जुलाई 2020 को जारी कर दिया गया है। जो छात्र छात्राएं अपने परिणाम से संतुष्ट नहीं है, अभी तक साइंस का ट्वेल्थ साइंस का रिजल्ट आ चुका है, तो जो अपने एग्जाम जो भी आपका रिजल्ट आया अगर उससे आप संतुष्ट नहीं है, किसी भी तरह से आपको अगर शंका समाधान है तो वो अपनी अपनी कॉपियाँ देखना चाहते हैं, तो इसके लिए बोर्ड ने उन्हें सात दिन का समय दिया है। देखिए, ये नोटिस आ चुका है। बोर्ड परीक्षा 2020 में प्रविष्ट हुए सभी अभ्यर्थी परीक्षा परिणाम घोषित होने से घोषित होने से सात दिन में बिना विलंब शुल्क के किसी भी तरह की लेट फी नहीं लगेगी। और तीन दिन दिन के बाद अगर जैसे सात दिन हो जाने के बाद तीन दिन तक आपको लेट फी के साथ आप लोग वेबसाइट पर जा सकते हैं और वहाँ पर सीधे ऑनलाइन ऑनलाइन आवेदन करेंगे और आपका ऑनलाइन ही आपका पेमेंट कटेगी। ठीक है, और उसके बाद आपको ये जो पेमेंट आप चाहें तो ई मित्र पर जमा कर सकते हो और अगर आपके पास एटीएम कार्ड है तो आप वहाँ पर भी जमा करा सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, उत्तर सोलह के अनुसार उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन का प्रावधान नहीं है। समीक्षा में उत्तर पुस्तिका में प्रदत्त अंकों के योग में भिन्नता, मान लो अगर आपने टोटलिंग उन्नीस दिया, अगर टोटलिंग में कोई गड़बड़ी हो या अंदर बाहर किसी भी प्रश्न में अंक नहीं दिए गए हो, सिर्फ इस बात की जांच होगी, आप ऐसे नहीं जा सकते कि बोले सर आपने मुझे इसमें ना पंद्रह में से दस मार्क्स दिए, मुझे पंद्रह में से पंद्रह चाहिए। नहीं, आप ये नहीं कह सकते। मान लीजिए अगर ऐसे पंद्रह पंद्रह तो ठीक है, पंद्रह पंद्रह तीस और चालीस, अगर मानो ये चालीस की जगह उसने तीस लिखा रहेगा तो आप ये गलती बसा सकते हैं। और यदि किसी क्वेश्चन के लिए आंसर नहीं दे रहेगा तभी आप लोग शिकायत कर सकते हैं, अन्यथा नहीं कर सकते।
अब देखिए, अंतिम तिथि तक प्राप्त सभी आवेदनों को क्रमबद्ध पंजीकरण एसएमएस द्वारा परीक्षार्थी के प्रार्थना पत्र में अंकित जो भी आपने एप्लीकेशन भरते समय मोबाइल नंबर डाला होगा, पंजीकरण संख्या एवं आवेदित विषयों की सूचना अंतिम दिनांक के पश्चात दी जाएगी। नियत प्रक्रिया पूर्ण कर प्रतिदिन निस्तारित प्रकरणों का परिणाम आवेदित विषय की उत्तर पुस्तिका वेबसाइट पर दिए गए लिंक पर अपलोड कर आवेदित मोबाइल नंबर पर एसएमएस द्वारा पासवर्ड उपलब्ध कराया जाएगा और जहाँ से आप देख सकते हैं। सो ये सारी चीज़ें हैं, आपको बता दूँ फ़ीस वगैरह जो भी है सौ रुपये पर पे पर कॉपी फ़ीस रखी गई है। देखिए पुनः मूल्यांकन नहीं किया जाएगा, ध्यान रखें। आप अगर उत्तर पुस्तिका देखने के लिए आवेदन करने वाले हो तो इस बात का ध्यान रखें कि आपके द्वारा मांगी गई उत्तर पुस्तिका में पुनर्मूल्यांकन का प्रावधान नहीं है। सिर्फ और सिर्फ आप ये बता सकते हैं कि टोटल मार्किंग कितनी है या फिर किसी में मार्किंग दे नहीं रखी। दूसरी बात, आवेदन की अंतिम अंतिम तिथि तक प्राप्त हुए सभी आवेदनों को क्रमबद्ध तरीके से कर एसएमएस द्वारा परीक्षार्थी के प्रार्थना पत्र में अंकित मोबाइल नंबर पर पंजीकरण संख्या एवं आवेदित विधियों की सूचना अंतिम दिनांक के बाद दी जाएगी। तो इसीलिए आपको करना क्या है, आपको अपना मोबाइल नंबर सही रखना है, ठीक है। अगर आप उत्तर पुस्तिका देखने के लिए आवेदन कर रहे हैं तो अपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी ज़रूर दें, क्योंकि आपने मोबाइल नंबर पर ही उत्तर पुस्तिका भेज की जानकारी भेजी जाएगी, ठीक है, कि आपको उत्तर पुस्तिका कब भेजी जाएगी, कैसे भेजी जाएगी, ये सारी जानकारी आपको इस मोबाइल नंबर पर ही दी जाएगी। और अगर आपने मोबाइल नंबर गलत दे दिया तो इसके लिए आप खुद जिम्मेदार होंगे, आपके पैसे वेस्ट और आपका टाइम वेस्ट होगा। इसके अलावा बोर्ड ने यह भी चेतावनी दी है, अगर कोई ई मित्र संचालक अपने मोबाइल नंबर देता है तो ये नियम के विरुद्ध माना जाएगा और एक मोबाइल नंबर व ईमेल को एक ही बार प्रयुक्त किया जा सकता है। ऐसा नहीं कि आपके घर में अगर मान लीजिए किसी पेरेंट्स के दो बच्चे हैं तो उसे दो अलग अलग नंबरों का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये थी आपके लिए जानकारी आज की। सो सभी लोग जितने भी दोस्त अभी ट्वेल्थ का रिजल्ट आए जल्दी से जाएँ, और अगर आपको किसी भी तरह का डाउट है तो आप अपनी कॉपी चेक करवा सकते हैं और देख सकते हैं कि आपके कितने मार्क्स आए हैं, कहीं कोई गलती तो नहीं रहेगी। कई बार ऐसा होता है गलती रह जाती है हड़बड़ी में। सो जल्दी जाएँ और देखें, और अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।